जिहर के नारायन वाला गाओं में गुल्दान ने पशो पर हमला कर दिया. गुल्दार के हमले में एक बचले की मौत होगी जबकि गुल्दार ने एक गाय को घायल कर दिया. गटना उस वक्त की है जब गासी वाला में धारा नदी के पास किसान मदन सिंग अपने पशो को चरा रहा था तभी जाडियों में छिपे एक गुलदार ने पशो पर हमला कर दिया अचाना गुलदार को देखकर पशो चरा रहे लोगों के भी होश उड़ गए लोगों के शोर मचाने पर गुलदार पशो को चोड़ कर जंगल में भाग गया घटना के बाद इस्थाने लोगों में दैशत का बाहूल है रेंजर राके शर्मा ने किसानों को मुआवजा दिलाने का भी आश्वासन दिया है रेहर से मनोज गैलोद की रिपोर्ट तो वहाँ पर टाइगर दो निकले दो टाइगर होना निकल गया मेरे बश्ड़ को हमला करा उसकी जो आवाज निकली तो आवाज निकलने पर मैं पोच्चा तो टाइगर मेरे सामने खड़ा हो गया जब खड़ा होगे तो मैंने डंडा निचे धर्ती में मारा, धर्ती में डंडा मारके वो थोड़ा हटा, हटने के बाद में जब निकल गया जब मेरे पशलू खड़ा करा, उसको हालक तो गंबीर है और इसका यह टेट वा फार दिया, बच भी सके नाई बस सकता हूँ